तो my dear student, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी ए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के हिंदी के most important question and answer के बारे में। तो वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है आप सभी के लिए, तो वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। और इस वीडियो की खास बात यह है कि इसमें महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और उसके उत्तर हैं, और ये सारे क्वेश्चन जो हैं वो पिछले वर्षों में कई बार रिपीटेड है और इस बार आने की संभावना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कंप्लीट वीडियो देखेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो चलिए आते हैं पहले क्वेश्चन की ओर, ठीक है। और आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे कि आदिकाल के दो ग्रंथों के नाम लिखना है, ठीक है। यानी कि आदिकाल का जो समय रहा है, ठीक है, उसमें उस समय के दो ग्रंथ कौन-कौन से थे उनका नाम लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिखेंगे, पहला जो है वो है पृथ्वीराज रासो और दूसरा है जयचंद्र प्रकाश, ऐसे आप लिख देंगे, ठीक है। ये सब क्वेश्चन पिछले वर्षों में रिपीटेड है, ठीक है। अब बहुत सारे स्टूडेंट बोलेंगे कि ये सारे क्वेश्चन सीरीज के हैं, क्वेश्चन बैंक के हैं, बुक के हैं, इंटरनेट के हैं। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, आप बताइए कि क्वेश्चन कहाँ पर मिलते हैं, आंसर कहाँ पर मिलते हैं, आप बताइए। क्वेश्चन बैंक, बुक, सीरीज या फिर इंटरनेट से नहीं लेंगे हम क्वेश्चन तो लाएंगे कहाँ पे? आसमान से थोड़ी टपकते हैं। ये बुक है, क्वेश्चन बैंक है, सीरीज है, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। सभी क्वेश्चन तो आपकी परीक्षा में आते नहीं, और कौन-कौन से परीक्षा में आते हैं उन सभी क्वेश्चन की जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये मत करा करिए आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भक्तिकाल को स्वर्ण युग किस विद्वान ने कहा है? एक बहुत बड़ा और हाई लेवल का क्वेश्चन है, ये कई बार रिपीटेड भी है। भक्तिकाल को स्वर्ण युग या फिर स्वर्ण काल किस विद्वान ने कहा है या फिर क्यों कहा गया है, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। तो वहाँ पर आपको लिखना है, ध्यान से सुनेंगे, ऐसे लिखना है कि डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने लिखा है कि जिस युग में कबीर जैसे जायसी जी, जी, जी से जुड़े, मतलब जायसी जी, सूरदास जी, तुलसीदास जैसे सुप्रसिद्ध कवि एवं महात्माओं का दिव्यवाणी उनके अंतःकरणों से निकलकर देश के कोने-कोने में फैली थी, उसे साहित्य के इतिहास में सामान्यतः भक्त युग कहते हैं। निश्चित ही वह हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग यानी कि सोने का काल कहा जाएगा, क्योंकि इस युग में भक्तिकाल के समय में ऐसे कभी-कभी ऐसे प्रमुख कवि लेखक रहे हैं जिनके बारे में पूरे दुनिया के चारों कोनों में विख्यात हैं। उनकी रचनाएं, उनके बारे में चर्चा, उनकी जो जानकारी है, उनकी जो आ, मतलब कि रचनाएं हैं, उसके माध्यम से जो उद्देश्य दिए गए हैं या फिर आ, किसी के जीवन में कुछ परिवर्तन आ सके, कुछ सीख सके, वो चारों ओर फैली हैं, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि उस समय को हम स्वर्ण युग क्यों नहीं कह सकते, ठीक है। तो इसी तरह आप उत्तर लिखेंगे कि भक्तिकाल को स्वर्ण युग इसीलिए कहा गया है क्योंकि इसमें बिहारी जी, तुलसीदास जी, मलिक मोहम्मद जायसी जी और सूरदास जी से इतने पॉपुलर कवि रहे हैं, ठीक है, और बहुत सारे महात्मा रहे हैं, ठीक है।
और उनकी दिव्य वाणी अंत कारणों से निकल कर देश के कोने कोने में फैली है, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखेंगे। बहुत ही रामबाण क्वेश्चन है। अब आपको ऐसा क्वेश्चन देखने को मिल सकता है कि भक्त काल के तीन प्रमुख कवियों के नाम लिखिए, तो आप उत्तर लिख देंगे भक्त काल के प्रमुख कवि बहुत हैं, लेकिन अगर तीन की बात करें तीन लिखिए, चार की बात करें चार लिखेंगे, ठीक है। तो पहले कबीर दास जी, दूसरे लिख देंगे जायसी जी, सूरदास जी, ठीक है। और अगर आप लिखना चाहें तो यहाँ पर वो भी लिख सकते हैं, ठीक है, तुलसीदास जी भी लिख सकते हैं, चार आए तो, ठीक है, इस प्रकार लिखेंगे। ओके, ये क्वेश्चन आपके बी ए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के लिए तो महत्वपूर्ण है ही, साथ साथ में अगर आप एम ए करने वाले हैं या फिर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, I S, P C F या फिर किसी, किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भक्ति काल में भक्ति की, भक्ति काल में भक्ति भावना के कौन से रूप हैं। तो ध्यान से सुन लीजिए, भक्ति काल में भक्ति भावना के जो रूप हैं, भक्ति काल में भक्ति भावना साकार भक्ति भावना तथा निर्गुण भक्ति भावना के रूप में अभिव्यक्त हुई है। ध्यान से सुन लीजिए, भक्ति काल में भक्ति भावना जिन जिन रूपों में है वो है भक्ति भावना साकार भक्ति भावना तथा निर्गुण भक्ति भावना, ठीक है, साकार और ठीक है, और आपका जो ये है निर्गुण, ठीक है, ध्यान रखेंगे। हालांकि क्वेश्चन बहुत कम आता है, लेकिन जान, जान मतलब जानकारी आपको होनी चाहिए। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि कई बार रिपीट भी हो चुका है कि भक्तिकाल की प्रमुख काव्य शाखाएं कौन-कौन सी हैं, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे भक्तिकाल की प्रमुख शाखाओं के बारे में, ठीक है। नंबर एक पे आप लिखेंगे संत काव्य शाखा, नंबर दो पे लिखेंगे सूफी काव्य शाखा, नंबर तीन पे लिखेंगे राम काव्य शाखा, नंबर चार पे लिखेंगे कृष्ण काव्य शाखा। ये कुछ प्रमुख भक्तिकाल की काव्य शाखाएं जिनको ध्यान रखना है और ये क्वेश्चन बार बार रिपीट हुए हैं, ठीक है, इस बार भी आएंगे। अब अगला प्रश्न है कि भक्तिकाल की तीन प्रमुख विशेषताओं का नाम लिखिए। तो भक्तिकाल की कुछ प्रमुख विशेषताएं यानी भक्तिकाल में कुछ चीज़ें विशेष रही उन चीज़ों के बारे में जानिए। तो भक्त की प्रधान यानी कि भक्त को मुख्यता यानी कि मेन स्थान दिया जाता था, प्राधान्य था, आदर्श एवं सुधारवादी मनोवृत्ति थी, ठीक है। गुरु की महत्ता यानी कि गुरु को सबसे पहले स्थान दिया जाता था, ठीक है। तो इस प्रकार भक्तिकाल की कुछ विशेषताएं जिनको लिखना आप लोगों को, जो कि रामबाण क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि भक्तिकाल के चार प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। ऊपर तीन पूछा था, यहाँ पर चार पूछा, इसी तरह क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आपको लिख दे रहा है, ठीक है। इसके बारे में मैंने ऊपर बता ही रखा है, ठीक है, ये एक प्रमुख कवि हैं। अगला है कि निर्गुण भक्ति की दोनों शाखाओं के नाम लिखेंगे, ध्यान सुनेंगे, निर्गुण भक्ति की दोनों शाखाओं के नाम लिखेंगे। तो निर्गुण भक्ति की दो शाखाएं हैं, एक ज्ञान मार्गी है और दूसरा है प्रेम मार्गी, दो शाखाएं। और सगुण भक्ति की जो शाखाएं हैं वो भी दो हैं, इसमें राम भक्त शाखा तथा कृष्ण भक्त शाखा आ जाएगा। मतलब कि राम भक्त यानी कि जो राम भगवान को आधार मानकर रचनाएं रचते थे वो राम भक्त शाखा के अंतर्गत कवि आ जाएंगे, और जो कृष्ण भगवान को मानकर रचनाएं रचते थे, कृष्ण भगवान पे आधार मानकर उन पर, वो कृष्ण भक्ति शाखा के अंतर्गत कवि आ जाएंगे। तो इस पॉइंट को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि निर्गुण भक्ति के दो प्रमुख कवियों के नाम लिखिए, यानी कि निर्गुण भक्ति के दो प्रमुख कवि कौन कौन से हैं। तो ध्यान सुन लीजिए, कबीर दास जी और जायसी जी, ये जो कवि हैं ये निर्गुण काव्य निर्गुण काव्य भक्ति धारा, अब निर्गुण भक्ति शाखा के कवि हैं या फिर निर्गुण काव्य धारा के, अब से आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। और अगला क्वेश्चन वहीं पर है कि कृष्ण भक्ति शाखा के दो कवियों के नाम लिखिए, यानी कि कृष्ण भगवान को आधार मानकर कृष्ण भगवान के ऊपर जो रचनाएं रचते थे वो है सूरदास जी और नंददास जी। ये सब कृष्ण भक्ति शाखा के प्रमुख कवि हैं, यानी कृष्ण भगवान के ऊपर रचनाएं लिखते थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कृष्ण भक्ति काव्य शाखा के प्रमुख प्रवृत्तियां यानी कि प्रमुख विशेषताएं फिर प्रवृत्तियां, दोनों का मतलब एक ही होता है, ठीक है। तो कृष्ण भक्ति काव्य शाखा की चार प्रमुख प्रवृत्तियां के बारे में लिखेंगे। तो नंबर एक पे लिखेंगे क्या विशेषता, तो उसमें इष्ट देव कृष्ण भगवान होते थे, ठीक है। श्रृंगार के संयोग एवं वियोग का मार्मिक वर्णन किया जाता था, ठीक है। और तीसरा है दाम्पत्य एवं सखा भाव की भक्ति थी। चार है बाल सॉरी कृष्ण के बाल जीवन का सजीव झांकी। तो इन सब चीज़ों के बारे में कृष्ण भक्त की जो रचनाएं हैं कृष्ण भक्त शाखा की, उसमें इन सब चीज़ों की विशेषता है, इन सब चीज़ों की प्रधानता थी, ठीक है। तो इन चीज़ों के बारे में बताया गया, जो कि एक रामबाण क्वेश्चन ध्यान रखेंगे। अब अगला प्रश्न है कि राम भक्ति शाखा सॉरी राम भक्त काव्य शाखा की दो विशेषताएं। तो राम भक्त काव्य शाखा की दो विशेषताएं बताना है, ठीक है। अभी तक क्वेश्चन था कृष्ण भक्त शाखा के, अब राम भक्त शाखा के। तो राम भक्त शाखा की दो विशेषताएं में लिखेंगे, लोक मंगल की कामना थी, दूसरी थी महान आदर्शों की कल्पना। ये दो प्रमुख राम भक्त शाखा की विशेषताएं थी जिनको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा कि राम भक्त शाखा के प्रमुख कवि का क्या नाम है। तो राम भक्त शाखा के बहुत सारे कवि हैं, लेकिन अगर प्रमुख की बात करें तो वहाँ पर लिखेंगे आप लोग गोस्वामी तुलसीदास जी के बारे में, ठीक है। क्योंकि इन्होंने राम भक्त में इतना लीन हो गए, इतना लीन हो गए कि इन्होंने इतनी रचनाएं रची हैं जिनकी आज चारों कोने में आप सुनते होंगे इनकी रचनाओं के बारे में, ठीक है। सबसे बड़ी तो रामचरितमानस, जो कि आप लोग आप लोग देख मतलब कि कोई प्रोग्राम होता तो उसमें इनकी जो रचना इन्हीं के द्वारा लिखी तो वो पढ़ी जाती है, रामायण की जाती है, ठीक है। हालांकि है वो रामचरितमानस, लेकिन रामायण के नाम से प्रसिद्ध है कि रामायण है, बोलते नहीं कि रामायण है हमारे परिवार में, हमारे घर में, हमारे रिश्तेदार में। अगला प्रश्न है कि भक्तकालीन काव्य की रचना किन भाषाओं में थी, यानी कि भक्त काल की जो काव्य यानी कि जो रचनाएं होती थी उसमें किन भाषाओं का यूज किया जाता था, किन भाषाओं का प्रयोग होता था, उसके बारे में जानकारी दीजिए। क्वेश्चन यही कह रहा है। तो तल उत्तर लिखेंगे कि भक्तकालीन काव्य की जो रचनाएं होती थी उसमें सदुक्कड़ी, पंचमेल की खिचड़ी, ब्रज एवं अवधी भाषाओं में हुई, यानी कि भक्तकाल की जो भी रचनाएं हैं, ठीक है, वो रचनाएं पंचमेल की खिचड़ी ब्रज भाषा में थी, अवधी में थे, फतुकड़ी, पंचमेल खिचड़ी, इन भाषाओं में भक्तकाल की जो रचनाएं थी वो थी। अब अगला प्रश्न है कि राम भक्त शाखा के दो प्रमुख कवियों के नाम लिखिए, मतलब कि राम भक्त को मानकर या फिर राम भक्त के ऊपर जो रचनाएं रचते थे उन कवियों के नाम लिखेंगे दो। तो पहले पे लिख देंगे गोस्वामी तुलसीदास, दूसरे पे लिख देंगे भूपति, ठीक है। अब अगला प्रश्न है आप लोगों के समझते हैं कि कृष्णा सही शाखा के दो प्रमुख कवियों के नाम तथा उनकी एक एक कृति का उल्लेख कीजिए, यानी कि कृष्ण भक्त शाखा के दो कवि नाम बताना है, ठीक है, और वो उन कवियों ने जो जो रचनाएं लिखी उनका नाम लिखना है, ठीक है। तो चलिए ध्यानपूर्वक सुन लीजिए।
कृष्ण सही शाखा के प्रमुख कवि हैं सूरदास जी, और सूरदास जिसने जो रचना रची उसका नाम सूरदास सागर, ठीक है। अगले जो कवि हैं वो नंददास जी हैं, इन्होंने भंवर की गीत रचना रची है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि राम काव्य धारा की रचना किन भाषा में हुई है या फिर किन भाषाओं में हुई है? तो राम काव्य धारा की जो रचनाएं हैं ज़्यादातर उसमें जिस भाषा का प्रयोग हुआ है वो अवधी एवं ब्रज भाषा, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। रामबाण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि कृष्ण भक्त शाखा के प्रमुख कवियों के नाम लिखेंगे, यानी कि कृष्ण भगवान के ऊपर जो रचनाएं रचते थे उन कवियों के नाम लिखना है। तो उसमें से प्रमुख कवि सूरदास जी हैं, रसखान जी हैं, मीरा जी हैं, परमानंद दास जी हैं, नरोत्तम दास जी हैं, छीत स्वामी जी हैं। ये कुछ प्रमुख कवि हैं जो भक्त काल के कवि तो हैं ही, और साथ साथ में भक्त शाखा की जो आ, भक्त शाखा जो थी उसमें ये रचनाएं रचते थे, ठीक है, यानी कि कृष्ण भगवान को आधार मानकर, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि ज्ञान मार्गी शाखा के तीन विशेषताओं का वर्णन कीजिए। हालांकि क्वेश्चन बहुत कम आता तो इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन जान लीजिए क्वेश्चन है तो। ईश्वर की निराकार रूप में उपासना होती थी, गुरु को भगवान के समक्ष ठहराना, आडंबरों का विरोध, ये कुछ विशेषताएं थी ज्ञान मार्गी शाखा की, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भक्ति काल की प्रेम मार्गी सूफी काव्य धारा की तीन विशेषताएं बताइए। तो वहाँ पर लिखेंगे लौकिक प्रेम कथाओं के माध्यम से अलौकिक का चित्रण किया जाता था, सब कवि सूफी संत थे, भाषा अवधी थी। ये प्रमुख विशेषताएं हैं भक्ति काल की प्रेम मार्गी सूफी काव्य धारा की, ठीक है। अब अगला प्रश्न है कि प्रेम मार्गी शाखा की प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं? तो प्रेम मार्गी शाखा की प्रमुख रचनाओं में पद्मावत आ जाएगी, चित्रावती आ जाएगा, मृगावती आ जाएगा, ठीक है। ये कुछ प्रमुख रचनाएं हैं प्रेम मार्गी शाखा की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रमुख कवियों के नाम लिखना है। अगर यदि ऐसा प्रश्न आता है तो आप लिखेंगे कबीरदास जी, रैदास जी, मल्लूक दास जी, नानक देव, दादू दयाल जी, ये कुछ प्रमुख कवि हैं ज्ञानाश्रयी शाखा के, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी साहित्य में रीत परंपरा का प्रचलन किस कवि ने किया? तो उस प्रमुख कवि का नाम है केशवदास ने ही हिंदी साहित्य में रीत परंपरा का प्रचलन किया। इस बात को ध्यान रखेंगे, यानी कि रीत काल आप लोग कह सकते हैं एक तरीके से, रीत की परंपरा यानी किसी चीज़ की नींव डालना। अगला प्रश्न है कि रीत काल के पांच प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। तो नंबर एक पे लिखेंगे प्रमुख कवि केशवदास जी, ठीक है। नंबर दो पे लिख देंगे भूषण जी, नंबर तीन पे चिंतामणि जी, देव जी, बिहारी जी, ये कुछ प्रमुख कवि हैं रीत काल के, ध्यान रखेंगे। ऐसा प्रश्न आएगा तो आप लिख देंगे। अगला प्रश्न है कि रीत काल के दो रीत ग्रंथों के नाम लिखेंगे। अगर ग्रंथ की बात आए तो वहाँ पर लिखेंगे केशव तथा चिंतामणि रीतकाल के प्रमुख रीत ग्रंथकार हैं, ठीक है, यानी कि सॉरी ग्रंथकारों के नाम पूछ रहा है, ठीक है। तो इन्होंने ग्रंथ लिखे हैं और ये एक रीतकाल के कवि हैं, इन्होंने ग्रंथ लिखे हैं और प्रमुख कवि हैं केशवदास जी चिंतामणि, ठीक है, ये दो प्रमुख कवि हैं जो कि रीत काल के ग्रंथाकार हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि रीत काल के प्रतिनिधि कवि का नाम कौन सा है? अगर रीत काल के प्रतिनिधि का आ, नाम अगर पूछा जाए तो आप लिखेंगे बिहारी रीत काल के प्रतिनिधि कवि थे, ध्यान रखेंगे। अगला कि रीति मुक्त धारा के दो कवियों के नाम बताइए। तो रीति मुक्त धारा के कवियों के नाम में नंबर एक पे लिखेंगे घनानंद, नंबर दो पे लिखेंगे ठाकुर। ये दो हैं रीति मुक्त धारा के प्रमुख कवि, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि रीत काल की दो रचनाओं के नाम लिखेंगे। तो रीत काल की जो प्रमुख रचनाएं हैं ध्यानपूर्वक सुन लीजिए। नंबर एक पे रामचंद्रिका, नंबर दो पे बिहारी सतसई। ये रीत काल के समय की बहुत ही प्रमुख और बहुत ही पॉपुलर रचनाएं हैं, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि रीत काल के प्रमुख कवियों के नाम लिखेंगे। तो रीत काल के प्रमुख कवि बहुत हैं, जिनमें से कुछ आपको जो याद रखेंगे, कम से कम चार या पाँच ही पूछा जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं आएगा। तो बिहारी जी लिखेंगे, केशवदास जी लिखेंगे, देव लिखेंगे, चिंतामणि, पद्माकर, घनानंद, बोधा, ठाकुर, सेनापति, भूषण, भिखारी दास, ठीक है, आदि कुछ प्रमुख कवि हैं जो कि रीतकालीन है, ध्यान रखेंगे। रामबाण प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न है कि रीतकालीन काव्य की चार विशेषताएं बताइए, यानी कि रीतकाल का जो समय रहा है और उस समय की जो रचनाएं रची लिखी गई हैं उसमें क्या विशेष रहा, क्या अलग रहा, वो लिखना है। तो रीतकाल में जो रचनाएं हुआ करती थी उसमें श्रृंगार की प्रधानता थी, अलंकारिता थी, यानी कि अलंकारों का यूज किया जाता था, मुक्तक शैली थी, नारी पेशी, ठीक है, रूप में चित्रण थी। तो इन चार विशेषताओं का वर्णन है रीतकाल की जो कविताएं हैं, रचनाएं हैं, ठीक है। बहुत ही रामबाण प्रश्न है, इंपॉर्टेंट, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि रीतकाल के नामकरण पर प्रकाश डालिए। तो रीतकाल के बारे में जो रीतकाल ये नाम पड़ा है, ये कैसे पड़ा है, इसके बारे में कुछ बताइए। तो उसी के बारे में है क्वेश्चन। उत्तर लिखेंगे कि इस युग के कवियों की प्रवृत्ति रीत संबंधी कविताओं को लिखने में होने के कारण इस युग को या फिर इस काल को रीतकाल के नाम से संबोधित किया जाता है। तो इस बात को नोट कर लीजिए। किस वजह से? इस युग के यानी कि इस समय के जो कवि थे, इस इनकी जो रचनाएं थी उसमें प्रवृत्ति रीत संबंधी चीजें मिलती थी, ठीक है। तो प्रवृत्ति रीत संबंधी कविताओं को लिखने के कारण ही इस युग का, इस समय का, इस काल का नाम रीतकाल पड़ गया, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रीतबद्ध एवं रीत मुक्त, ठीक है, रीतबद्ध एवं रीत मुक्त काव्य यानी कि रीतबद्ध रचनाएं और जो रीत मुक्त रचनाएं थी उसमें क्या आपको अंतर देखने को मिला या फिर क्या अंतर वो आपको बताना। तो लिखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, रीतबद्ध और रीत मुक्त आएगा। रीतबद्ध काव्य की श्रेणी में वो रचनाएं अवलोकनीय हैं जिनमें काव्य तत्वों के लक्षण एवं उदाहरण विद्यमान हैं, और जो रीत मुक्त है इसमें काव्य के अंतर्गत वो रचनाएं अवलोकनीय हैं जो साहित्यिक रूढ़ियों तथा मान्यताओं से मुक्त स्वतंत्र रचनाएं हैं, ठीक है। तो ये है रीतबद्ध और ये है रीतमुक्त, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि रीतकालीन कवियों ने किस धारा का अनुगमन किया। तो रीतकाल के समय के जो क, आ, मतलब कवि थे और उसने जिस धारा का अनुगमन किया वो आपको बताना है। तो केशव तथा बिहारी ने रीत बद्ध काव्य धारा तथा बोधा एवं घनानंद ने रीत मुक्त काव्य धारा का अनुगमन किया है, ध्यान रखेंगे इस पॉइंट को। अगला है कि रीतकालीन कवियों का प्रमुख ध्येय क्या था? तो रीतकालीन कवि जो कवि थे उनका जो प्रमुख ध्येय था, रीतकालीन कवियों का प्रमुख ध्येय अपने आश्रयदाताओं को रिझाना एवं विद्वता का प्रदर्शन करना था। ये क्वेश्चन बहुत कम आता है, इसको इग्नोर कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि रीतकालीन या फिर रीतकाल के नामकरण की विवेचना कीजिए। तो ध्यान से सुनेंगे, रीतकाल के नाम को लेकर बहुत सारे अलग अलग मतभेद हैं। इतिहासकारों ने रीतकाल को कई नाम दिए हैं। सर्वप्रथम मिश्र बंधुओं ने इसे अलंकृत नाम दिया है रीतकाल को। उसके बाद विश्वनाथ प्रसाद मिश्र जी ने श्रृंगार काल की संज्ञा दी है रीतकाल को। उसके बाद डॉक्टर रसाल ने इस कला का काल कहा है, इस कला का काल कहा है। रीतकालीन नाम आचार्य रामचंद्र शुक्ल का दिया हुआ है। अन्य नामकरण भी किए गए हैं किंतु उनका अनुसरण नहीं किया गया। आज हिंदी के सभी विद्वानों एवं आलोचकों उत्तर मध्यकालीन सॉरी आलोचकों उत्तर मध्यकाल को रीतकाल कहकर ही पुकारते हैं। उत्तर मध्यकाल को रीतकाल नाम पुकारते हैं। ठीक है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण। पुष्टि मार्ग आता है लेकिन बहुत कम आता है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, एक लुक भी कर सकते हैं। ठीक है, भारतीय सूफी प्राय कितने संप्रदायों में विभक्त है? तो ध्यान से सुन लीजिए, पांच संप्रदायों में विभक्त है। पहला चिश्ती, कादरी, सोहरावर्दी, नक्शबंदी और संतारी। ठीक है, इन पांच संप्रदायों में विभक्त है भारतीय सूफी। ध्यान रखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी साबित हो सकता है एग्जाम में। ठीक है, अगला है कि कृष्ण काव्य शाखा का प्रवर्तक किसे माना जाता है, जो कि एक रामबाण प्रश्न है। तो इस शाखा के प्रवर्तक हैं स्वामी वल्लभाचार्य जी, और बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि कृष्ण भक्त शाखा के काव्य में किस भाषा का छंद प्रयोग है? तो कृष्ण भक्त शाखा की जो रचनाएं हैं उसमें जिस भाषा एवं छंद का प्रयोग है वो है कृष्ण भक्त शाखा में ब्रज भाषा का यूज किया गया है, प्रयोग किया गया है और गेय पदों का प्रयोग हुआ है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि निर्गुण धारा एवं सगुण धारा की दो समानताओं यानी कि कुछ सिमिलैरिटी वो आपको लिखना है। तो दोनों की भगवान के प्रति अनन्य भक्ति है दोनों धाराओं में, सगुण और निर्गुण में, और दोनों में ढोंगों तथा आडंबरों का दोनों शाखाओं या फिर दोनों शाखा के कवियों ने प्रबल विरोध किया है, यानी कि जो ढोंग है, जो आडंबर है, इन चीज़ों का विरोध किया है निर्गुण धारा के कवियों ने और सगुण धारा के कवियों ने भी। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अब अगला प्रश्न है, ध्यानपूर्वक सुनेंगे। क्वेश्चन है कि कृष्ण भक्त शाखा का प्रतिपाद्य विषय क्या है, इग्नोर करेंगे, बहुत कम आता है। प्रेम मार्गी शाखा के नामकरण के आधार क्या है, ये भी इग्नोर करिए, ये भी बहुत कम आता है। अगला क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, रीतबद्ध धारा के प्रमुख कवि जान लीजिए। नंबर एक पे लिखेंगे केशवदास जी, चिंतामणि जी, सुरत मिश्र जी और श्रीपति भिखारी दास जी हैं, सोमनाथ जी हैं, ये सब रीतबद्ध धारा के कवि हैं। अब सुन लीजिए रीत मुक्त धारा के कवि, इसमें आ जाएंगे घनानंद, ये बहुत ही प्रमुख कवि हैं इस समय के, ठीक है, मुक्त धारा के। अब अगला क्वेश्चन रामबाण है, ध्यानपूर्वक सुनेंगे, जो कि हमेशा रिपीट होता है और जानना भी चाहिए आपको। अष्टछाप कवियों के नाम लिखिए, यानी कि एक अष्टछाप की रचना की गई थी और उस अष्टछाप में आठ कवियों का उल्लेख किया जा, उल्लेख किया गया है, उनके बारे में जानते हैं। तो आचार्य वल्लभा, ये फिर आचार्य वल्लभ के पुत्र गोस्वामी विट्ठल दास जी ने वल्लभाचार्य के चार शिष्य कुंभन दास, सूरदास, परमानंद दास, कृष्णदास तथा अपने चार शिष्य गो, गोविंद स्वामी नंददास, छीत स्वामी एवं चतुर्भुज को लेकर अष्टछाप या अष्टसखा मंडल बनाया था और अष्टछाप कवियों में महात्मा सूरदास का प्रथम या फिर प्रमुख स्थान था। तो ये रहे अष्टछाप के प्रमुख कवि, ठीक है, इनको इस मंडल के अंतर्गत रखा गया था। अब अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया आधुनिक कविता की तीन विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो आधुनिक कविता की तीन विशेषताओं में पहली है खड़ी बोली में काव्य रचनाएं होती थी, प्रत्यात्मकता एवं राष्ट्र प्रेम था, ठीक है। तो ये कुछ विशेषताएं हैं इस समय की, ठीक है। आधुनिक काल के प्रथम युग का क्या नाम था? तो आधुनिक काल के प्रथम युग का नाम भारतेंदु युग था। अगला कि भारतेंदु युग के दो प्रमुख कवियों के नाम लिखे, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी पहले हैं, दूसरे प्रताप नारायण मिश्र जी हैं। भारतेंदु युग की कविता की विषय यानी कि जो रचनाएं थी उसमें क्या विशेषता, तो उसमें भावात्मक कविता लिखी गई। कविता में राष्ट्रीयता यानी कि देश को फर्स्ट प्रायोरिटी यानी कि देश को देखते हुए या फिर देश के प्रति इंटरेस्ट या फिर देश के प्रति प्रेम देख दिखाते हुए रचनाएं रची गई हैं और समन्वय एवं समर्पण आदि के संदेश निहित हैं, ठीक है। अब अगला प्रश्न है कि द्विवेदी युग के दो कवियों के नाम लिखिए। तो द्विवेदी युग के प्रमुख कवि में अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी हैं और मैथिली शरण गुप्त जी हैं, ये दो प्रमुख द्विवेदी युग के कवि हैं, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आ सकता है कि द्विवेदी युग के दो महाकाव्यों के नाम लिखे। तो द्विवेदी युग के दो प्रमुख महाकाव्य हैं, पहला साकेत, दूसरा प्रिय प्रवास, ये दो प्रमुख महाकाव्य ध्यान रखेंगे, ठीक है। उसके बाद द्विवेदी युग का प्रतिनिधित्व किस कवि ने किया है, फिर किसके नाम पे हुआ, आप लोग ऐसा भी कह सकते नहीं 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 हाँ सॉरी, द्विवेदी युग का प्रतिनिधित्व यानी कि मेन जो है मुखिया कौन था, तो वो थे राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त ने द्विवेदी युग का प्रतिनिधित्व किया था, ठीक है। द्विवेदी युग के प्रमुख कवि में मैंने आपको बता ही रखा है, वहाँ पर दो को दो कवि थे, यहाँ पर चार हैं, जहाँ चार पाँच है, ध्यान से सुन लीजिए। मैथिली शरण गुप्त जी हैं, अयोध्या सिंह अरियोध जी हैं, राम नरेश त्रिपाठी जी हैं, श्रीधर पाठक जी हैं, मुकुटधर पांडे जी हैं, ये कुछ प्रमुख कवि हैं। अगला है कि द्विवेदी युग के समय की जो रचनाएं थी उसमें क्या विशेष था, तो उसमें वर्णन प्रधान अतीत गौरव का बखान था, आदर्शवादिता थी, देश प्रेम था, ओके। और आधुनिक हिंदी कविता को कितने भागों में विभक्त किया गया है, तो आधुनिक कविता को जिन भागों में विभक्त किया गया, ध्यानपूर्वक सुन लीजिए, पांच भागों में विभक्त किया गया। पहला भारतेंदु युग, दूसरा द्विवेदी युग, तीसरा छायावादी, चौथा प्रगतिवादी, पांचवा प्रगतिवादी एवं नई कविता। तो ये कुछ प्रमुख भाई आधुनिक हिंदी कविता के जो भाग हैं उनके बारे में परिचय और उनका नाम। और अगला क्वेश्चन कि छायावादी काव्य की किन्हीं तीन विशेषताओं के नाम लिखें। तो पहली विशेषता है प्रेम एवं सौंदर्य यानी सुंदरता का निरूपण, वेदना एवं निराशा की भावना, नारी के गरिमामय रूप का चित्रण था, ठीक है। नई कविता के प्रमुख कवियों के नाम लिखेंगे तो नई कविता के प्रमुख कवियों में सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य जी आ जाएंगे, गजानंद माधव मुक्तिबोध आ जाएंगे, शमशेर बहादुर सिंह आ जाएंगे, वीरेंद्र कुमार जैन जी आ जाएंगे, भवानी प्रसाद मिश्र और धर्मपाल भारती आ जाए भारती जी आ जाएंगे। आपको ये वाला थोड़ा ध्यान रखना है, आपको ज़्यादातर इनका जो सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य जी हैं, इनका जो उपाधि मिली है अज्ञेय का, इसी के बारे में ज़्यादा क्वेश्चन आता है कि अज्ञेय जी की रचनाएं बताइए, अज्ञेय जी किस काल के कवि हैं, ऐसे प्रश्न आएंगे। लेकिन इनका पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य है, ध्यान रखेंगे, ठीक है, ओके। बस इतने ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो कि मैंने आपको बताएं और one liner two liner question and उसके आंसर थे और बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो थी। और इन सारे क्वेश्चनों से ही आपकी परीक्षा में ज़्यादातर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, खास करके अति लघुत्तरीय और लघुत्तरीय, ठीक है। बाकी जो लॉन्ग वाले क्वेश्चन हैं उनको हम किसी और दिन कवर करा देंगे। बाकी थोड़ी बहुत आपकी एग्जाम की तैयारी इससे हो जाएगी, कम से कम ज़्यादा तो नहीं बोलूँगा, 25 से 30 नंबर की तो हेल्प हो ही जाएगी, ठीक है। और इसी तरह हर सब्जेक्ट की तैयारी कराएंगे इस चैनल के माध्यम से, तो अभी कभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्वेश्चन आंसर मिलेंगे, पीडीएफ भी मिलेगी और चैनल आपका अपना है success2u, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Telegram व्हाट्सअप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आपको पीडीएफ प्रोवाइड की जाती रहेंगी, ठीक है। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, जय हिंद।